Hello friends, welcome to my channel. आज हम नींबू की खट्टी मीठी चटनी बनाने वाले हैं और ये चटनी साल भर तक ख़राब नहीं होती। पहले हमें नींबू को अच्छी तरह से धोकर पोंछ लेना है। इसके बाद नींबू के छोटे-छोटे हमें टुकड़े कर लेने हैं और इसके सारे बीजों को हमें निकाल लेना है। यहाँ मैंने नींबू के आठ टुकड़े किए हुए हैं। यदि आप चाहें तो आप इससे भी छोटे टुकड़े कर सकते हैं। इसमें हमें बस यह ध्यान रखना है कि नींबू में कोई भी बीज रह ना जाए। यहाँ एक कटोरी चटनी के लिए एक चम्मच लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी हींग, थोड़ा सा काला नमक और इसके साथ दो लकड़ी दालचीनी की, पंद्रह बीस काली मिर्च, एक चम्मच अजवाइन और एक चम्मच जीरा लिया हुआ है। इसके साथ पौना पौना कटोरी दो बार हमें शक्कर लेनी है और नींबू एक कटोरी से थोड़ा ज़्यादा है, यानी सवा कटोरी, इसलिए इस हिसाब से उससे दोगुनी हमें शक्कर लेनी है। नींबू से सारे बीज निकाल लेने के बाद सारे नींबू के टुकड़ों को हमें मिक्सी के जार में डाल देना है। इसके साथ हमें शक्कर भी डाल देनी है। अभी केवल पौना कटोरी शक्कर डाली हुई है। इसके साथ सारे मसाले भी हमें डाल देने हैं और ये मसाले हमें सेक कर डालने हैं, थोड़ा हल्का भूनकर। भूनने से ये अच्छी तरह से बारीक पिस जाते हैं। अब इसे भी हमें इसमें डाल देना है। क्योंकि इसमें काला नमक भी डला हुआ है, इसलिए केवल पौन चमची ये सादा नमक इसमें डाल रही हूँ। अब हमें मिक्सी को चालू बंद चालू बंद करते हुए इसे पीस लेना है। अब इस पेस्ट को हमें किसी कढ़ाई में खाली कर लेना है और हमें धीमी आंच पर इसे गैस पर रख देना है। पीसते समय हमने केवल पौन कटोरी शक्कर मिलाई थी, यानी कि आधे से थोड़ी ज़्यादा, इसलिए और पौन कटोरी शक्कर हमें मिलानी है, क्योंकि सवा कटोरी जितने नींबू के टुकड़े थे उससे दो गुनी हमें शक्कर लेनी है। यदि नींबू के टुकड़े एक कटोरी हों तो दो कटोरी हमें शक्कर लेनी होती है। अब हम बाकी की शक्कर भी इसमें डाल देंगे। अब हमें बिल्कुल धीमी आंच पर पाँच से सात मिनट के लिए इसे पकाना है। जब हम पाँच से सात मिनट में गैस को बंद कर देंगे तब ये पतला लगता है, लेकिन कुछ ही देर के बाद या अगले दिन ये बहुत गाढ़ा हो जाता है, इसलिए इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना हमें। यदि दूसरे दिन भी पतला लगे तो दो से तीन मिनट के लिए आप इसे फिर से पका सकते हैं। गैस को बंद करके इसे कुछ देर हमने ढक दिया था और ये काफ़ी गाढ़ी चटनी मेरी तैयार हो गई है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।